इजरा की पुस्तक अध्याय दो, इजरा की पुस्तक अध्याय दो, जिनको बाबेल का राजा नवोखदनेसर, बाबेल को बंधुआ करके ले गया था, उनमें से प्रांत के जो लोग बंधुआ इससे छूट कर, येरुशलेम और येहुदा को अपने अपने नगर में लवट वह ये है, ये जरुबाबेल, एशू, नहेम्याह, सरायाह, रेलायाह, मुर्देकै के बिल्शान, मिस्पार, बिगैवे, शक्रहूम, और बानाक के संख आये, इस्राइली प्रजा के मनुशों की यह गिंती है, अर्थात, परोष की संतान, दो हजार एक सो बहत्तर, शपत्य आरह की संतान, तीन सो बहत्तर, आरह की संतान, साथ सो पचात्तर, पहत्मो आप के संतान, एशू, और योवाब की संतान में से, दो हजार आठ सो बारह, इलाम की संतान, बारह सो चववन, जक्तु की संतान, नव सो पैतालिस, जक्के की संतान, साथ सो साथ, बानी की संतान, 42, 22 की संतान 623, अजगात की संतान 1222, अदोनिकाम की संतान 666, बिगवे की संतान 2056, आदिन की संतान 454, यहिचकिया की संतान आतेर की संतान में से 98, 42, बैसे की संतान 320, योरा की लोग 112, हाशुम की लोग 223, गिबबार की लोग 95, बैतलहेम की लोग 123, नतोपा की मनुष्य 56, अनातोस की मनुष्य 128, अजगाम वेत की लोग 42, किर्यतारिंग कपिरा और बेरोत की लोग 743, रामा और गेबा की लोग 621, सिकमास की मनुष्य 122, बैतल और एके की मनुष्य 223, नभू की लोग 52, मगबीश की संतान 156, दूसरे एलाम की संतान 1254, हारिम की संतान 320, लोद, हादीर, और उनों के लोग 725, यरिहों के लोग 345, सना के लोग 3630, फिर याजको अर्थात एशु के घराने में से, यदायात हकी संतान 973, इम्मेर की संतान 1052, पशहूर की संतान 1247, हारिम की संतान 1017, फिर लेविय अर्थात एशु के संतान और तजमियल के संतान होदब्या की संतान में से 84, फिर गवईयों में से, आपस की संतान 128, फिर दर्बारों की संतान, शल्म की संतान, आतेर की संतान, तलमून की संतान, आकूब की संतान, हतीता की संतान और शौबे की संतान यह सब मिलकर 149 होए, फिर नतीन की संतान, सिहा की संतान, हसुपा की संतान, तबाओत की संतान, केरोष की संतान, सी आह की संतान, पादोन की संतान, लबाना की संतान, हगबा की संतान, अकूब की संतान, हागाप की संतान, शमयले की संतान, हानान की संतान, गिदल की संतान, गहर की संतान, रायाह की संतान, रसीन की संतान, नकुदा की संतान, गज्याम की संतान, ठज्या की संतान, पासेह की संतान, बैसे की संतान, असना की संतान, मुनीम की संतान, नपिसीम की संतान, बकबूक की संतान, हकुपा की संतान, हरहुर की संतान, बसलूत की संतान, महीदा की संतान, हर्शा की संतान, बर्कोस की संतान, सिस्रा की संतान, तेमह की संतान, नसिह की संतान, और हतीपा की संतान, फिर सुलिमान के दासो की संतान, सौते की संतान, हसो पेरित की संतान, परुदा की संतान, याला की संतान, दरकुन की संतान, गिद्देल की संतान, सपत्याह की संतान, हत्तील की संतान, पोकरे तहसे बाइस की संतान, और यामी की संतान, सबनतीन और सुलिमान के दासो की संतान, 352 फिर जो तेलमेलह, तेलहरशा, करूब, अद्दान और इम्मेर से आए परन्तु वे अपने अपने पित्रों के घराने और वनिशालिन न बना सके कि इसराइल के है, वह यह है अर्थात दलायाह के संतान, तूबियाह के संतान और नकूत के संतान, जो मिलकर 652 थे, और याजको के संतान में से हबायाह की संतान, हकोम की संतान और बरजिले की संतान, जिसने गिलादी बरजिले की एक बेटी को ब्याह लिया और उसी का नाम रख लिया था इन सभोस ने अपनी अपनी वन्शावली का पत्र औरोकी वन्शावली की पोथियों में ढूंडा, परंतु वे न मिले, इसलिए वे अशुद्ध ठहर कर याजक पत्से निकाले गए, और अधिपति ने उनसे कहा कि जब तक उरीम और तुम्मीम धारन करने वाला कोई याजक नहों, तब तक कोई परंपवित्र वस्तु खाने न पाए, समस्तमंडली मिलकर 42,360 की थी, इनके छोड़, इनके 7,337 दास दासिया, और 200 गाने वाले और गाने वालिया थी, उनके घोड़े 736, खचर 245, उट 435, और गधे 6,720 थे, और पित्रों के घरानों के कुछ मुख्य पुरुष ने जब यहवा के भौन को जो यरुशले में है आये, तब परमिश्वर के भौन को उसी के स्थान पर खड़ा करने के लिए अपनी अपनी इच्छा से कुछ किया, उन्होंने अपनी अपनी पुंजी के अनुसार 61, 1000 दर जाने में दे दिये, तब याजक और लेविय और लोगों में से कुछ और गवय और द्वारपाल और नपीन लोग अपने नगर में और सब इसराइली अपने अपने नगर में फिर बस गए